दोस्तों, अगर किसी को बहुत ज़्यादा उल्टी हो रही हो और बहुत ज़्यादा पतले दस्त हो रहे हो, ऐसी कंडीशन में हमें क्या खुराक बना के देनी चाहिए? आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मैं यहाँ लोगों को क्या खुराक बना के देता हूँ, कौन-कौन सी दवा का इस्तेमाल करता हूँ। ये दवा बहुत ही ज़बरदस्त दवा है और बहुत ही जल्दी कंट्रोल कर लेती है। आज मैं आप लोगों को जो बताने जा रहा हूँ, आप लोग नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा, ये बहुत काम आएगा आपके। और मैं आपको ये भी बताऊंगा बच्चों को कितना देना होता है, बड़ों में कितना देना होता है और ये खुराक कब और कैसे देना है, ये सारी जानकारी आपको मिलेगी। तो आप लोग बने रहिए इस वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल ज़रूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। किसी को भी कभी भी दस्त और उल्टी हो सकती है, ऐसी कंडीशन में वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो हमें क्या दवा बना के देनी चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें हमें जो पहली दवा देनी है वो देनी है Emeset four M G tablet. Emeset four M G tablet एक उल्टी की सबसे बेस्ट दवा है और ये एक पत्ते में दस टैबलेट आती है और इस एक पत्ते का जो प्राइस है लगभग साठ रुपये के आसपास है और ये एक गोली आपको छः रुपये की मिल जाती है। कंपनी से बनाती है सिप्ला लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है ऑन्डेनसेट्रॉन फोर एम जी। दोस्तों, इसकी हमें लेनी है तीन टैबलेट। अब जो दूसरी दवा है, दूसरी दवा है Oflox OZ tablet. Oflox OZ tablet एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से पेट से जुड़ी प्रॉब्लम होने पर इसे यूज़ किया जाता है। ये एक पत्ते में दस टैबलेट आती हैं और इस एक पत्ते का जो प्राइस है वो है लगभग एक सौ पैंसठ रुपये, यानी one hundred sixty five rupees only. और इसकी एक टैबलेट लगभग आपको सत्रह रुपये की मिल जाती है। कंपनी इसे बनाती है सिप्ला लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है ऑफ्लोक्सासिन दो सौ एम जी और इंडाजोल पाँच सौ एम जी। इसकी भी हमें तीन टैबलेट लेनी है। अब जो तीसरी दवा है वो है Rantac one fifty M G tablet. Rantac one fifty M G tablet एक गैस की बहुत ही अच्छी दवा है। जिन लोगों को पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है उन्हें ये सबसे ज़्यादा रिकमेंड किया जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं, इस दवा को लेने से भी कई बार गैस बनने लगती है, तो इसीलिए इस टैबलेट का भी इसमें इस्तेमाल करना है। तो ये एक पत्ते में लगभग तीस टैबलेट आती है और इस एक पत्ते का जो प्राइस है वो है लगभग चालीस रुपये और इसकी एक गोली आपको लगभग डेढ़ रुपये में मिल जाती है। कंपनी इसे बनाती है जेबी केमिकल लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है रेनिटिडिन 150 फिफ्टी एम जी टैबलेट। इसकी भी हमें तीन टैबलेट लेनी होती है और इसके साथ एक लेना होता है ओ आर एस का पाउडर। ओ आर एस का पाउडर आपको लगभग पंद्रह रुपये में या बीस रुपये में लगभग लगभग आपको हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है, तो आप एक पाउडर वो भी ले लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा इसे यूज़ करने का सही तरीका। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि दोस्तों, अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। हो सकता है रिप्लाई करने में देरी हो जाए, लेकिन मैं जवाब जरूर दूंगा। आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां क्लिक करके मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो।
चलिए अब जानते हैं इसे यूज़ करने का सही तरीका, यानी इसे कैसे लिया जाता है। सबसे पहले जो आपने ORS का पाउडर लिया है, उसे एक लीटर पानी में घोल लें, घोल के तैयार रखें। अब सबसे पहले आपको इमसेट फोर एम जी टैबलेट और रेंटेक one fifty M G tablet की एक एक टैबलेट लेनी है। वो सबसे पहले आपको लेना है उसी घोल से जो ORS का घोल आपने बना रखा है, उससे आपको ले लेना है। उसके बाद आधे घंटे के बाद आपको थोड़ा हल्का दलिया खाना है। दलिया खाने के बाद आपको ऑफ्लॉक्स ओजेड टैबलेट लेनी है, वो भी उसी पानी के साथ लेनी है जिसमें आपने ORS घोला हुआ है। इससे आपको लेना होता है। इस तरीके से आपको लेना है। ऐसे ही आपको फिर से छः घंटे के बाद फिर से दवा लेनी है। पहले आपको इमसेट फोर एम जी टैबलेट और रेंटेक टैबलेट लेना है, उसके बाद आपको दलिया खाना है और उसके बाद फिर से आपको ऑफ्लॉक्स ओजेड खाना है। इन दो खुराक से आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा और अगर थोड़ा बहुत कसर रह जाती है तो आप तीसरी खुराक खाओगे रात को तो पूरी तरीके से आप ठीक हो जाओगे। ये दो से तीन खुराक बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम करता है उल्टी और दस्त में। और मैं आपको बता दूं, अगर आप बच्चे को देना चाहते हो तो बच्चे की उम्र छः साल से बारह साल के बीच होनी चाहिए। उन बच्चों को पहले इमसेट टैबलेट और रेंटेक टैबलेट की आधी आधी टैबलेट देनी है। उसके आधे घंटे के बाद आपको उस बच्चे को दलिया खिलाना है। दलिया खिलाने के बाद ऑफ्लॉक्स और जेड टैबलेट की आधी टैबलेट देनी है। जैसा कि आप बड़ों को दे रहे थे ORS पानी से, उसी पानी से उन बच्चों को भी देना है, ORS वाले ही पानी से। इस तरीके से बच्चों को दिया जाता है तो बच्चों में भी ये दस्त और उल्टी की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। और मैं आपको बता दूं, जब आपकी ये दवा चल रही होगी तो आपको ORS जो बनाया आपने घोल, उसे ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। ये ज़रूरी होता है क्योंकि पानी की कमी आती है उल्टी और दस्त की वजह से, तो ये उसकी पूर्ति करता है। तो इस तरीके से इस खुराक को लिया जाता है। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.